सेगाँ छेतर के ग्राम गोलवाडी में देर रात घर में खट्या पर सो रहेक युवक पर अग्याज वेक्ति ने कुलहाडी से हमला कर दिया जिसमें उसकी मोत हो गई घटना के वक्त मुरतक घर पर अकेला था इसलिए हमला करने वाले सक्ष का पता नहीं चल पाया हालाकि पुलिस ने संदेह के आधार पर एक वेक्ति को हिरास्त में लिया है जिससे पूश्ताज जारी है ग्राम नोंने बताई कि गणेश पिता सुरेज बम नके की किसी ने हत्या कर दी युवक का शोग घर के अंदर खटिया पर लहु लुहान हालत में पढ़ा था म्रतक अपने माता पिता से अलग गाउ में रहता था पतनी माई के गई थी वही गुरुवार को नों के लगबग परीजन घर पर लोटे तो गणेश को म्रत अवस्था में देखा जिसके बाद पुलिस को सुषना दी गई सेगाउं चोकी से मौके पर पहुची पुलिस ने पंचनामा तयार किया और शोग को सेगाउं के प्रात्मिक स्वास्त केंद्र ले जाये गया जहाँ पर पॉस्टर माडम के बाद शोग परीजनों को सोपा गया खरगाउं से जैनत गुपता की रिपोर्ट यह कुछ खाना की सेगाउं चोकी में एक दिश्टर में प्राइब कर आप देख रहे हमारा चैनल हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना पुले